मौउ जिले में लगातार दबंगई का मामला प्रकास में आ रहा है देखने को ये मिल रहा है कि जिस तरीके से गर्मी का पारा चरता जा रहा है उसी तरीके से दबंगों के कारनावों का पारा भी चरता जा रहा है इसी कारनामे की कड़ी में एक बार फिर दबंगों ने आटो चालक पर अपनी दबंगई का कहर पर पाया वीडित आटो चालक नशीम एहमत के नुसारवे हलदरपूर थाने के रतनपुरा से वापस लौट रहा था कि रास्ते में ही गलत साइड में आ रहे एक युएक ने पहले तो उसे आटो से टक्कर मार दी इसके बाद अपनी गलती होने के बाद भी दबंगई करने लगा उसने गाली गलोज करते हुए पहले आटो में तोड़ खोर की इसके बाद इसके बाद चालक ने पुलिस को घटना की जानकारी दी जानकारी के बाद पुलिस उसको इलाज के लिए जिलास प्रताल में भेज कर दबंगों की तलास में जुड़ गई है अब अपना इंडिकेटर चालू किये थे गाड़ी साड में आगे पी शिद्दे के सोचे की पास करेंगे तक तक उले करके हमरे टेंपू में घुशा दिया बाइक उसको पेपर देने जाना था अब उसको अब देने के चक्कर में लाटने लगा गोशने के बाद फिर मरे टेंपू में लड़ गए और करने पहारे टेंपू का थीज़ा फोड़ ती या टेंपू लाट रहा हूं पानी भरने वाला मसीन से उसी में पर टंगिया दबा कर तोड़ दिया कि जी तो